Hey guys what's up, I hope you are all doing well. मेरा नाम Vivek Kumar है, मैं आप सभी का PSC Journey चैनल पे स्वागत करता हूँ। डेली बेसिस पे यहाँ पे इंपॉर्टेंट न्यूज़ एनालिसिस कवर कराया जाता है। आज है 16 मार्च 2024। आज भी हम लोग इंपॉर्टेंट न्यूज़ एनालिसिस यहाँ पे कवर करते हुए चलेंगे। pcs एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं खास करके उनके लिए ये सीरीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छे से इसको कवर करते हुए चलिएगा और नोट्स बनाते हुए चलिएगा। रिवीजन करने के लिए एक तरह से आपके पास मटेरियल्स अच्छे खासे हो जाएंगे और ये मटेरियल जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, बिलीव कीजिए ये मटेरियल आपके एग्जाम को लेकर के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। तो इसको बिल्कुल भी ना मिस करें, इसको नोट ज़रूर बनाते हुए चलिएगा, टाइमली इसको रिवाइज ज़रूर करते हुए चलेगा। और जो नए लोग हैं मैं उनको बता दूं, यहाँ पे जो भी क्लासेस मेरे तरफ से कवर कराई जा रही है वो आपको बाइलिंगुअल्स में कवर कराई जाती है, यानी इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में यहाँ पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में अगर आप ज्वाइन नहीं हुए तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहीं पे आपको सारे पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड किए जा रहे हैं ताकि टाइमली आप उसको डाउनलोड करके उसका नोट्स बना सके। तो ये था पूरा आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन। आई होप आप तक सारी चीज़ें पहुँच गई होंगी। अब स्टार्ट करते हैं न्यूज़ एनालिसिस आज का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला news अगर मैं बात करूँ तो ये हरियाणा से रिलेटेड है। हरियाणा के नए मुख्यमंत्री यहाँ पे नायब सिंह सैनी के द्वारा यहाँ पे शपथ ग्रहण किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मनोहर लाल और उनके मंत्री परिषद के इस्तीफा देने के बाद से नायब सिंह सैनी ने हरियाणा के नए मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने यहाँ पे शपथ लिया है, देख सकते हैं। और ये बेसिकली इन्होंने यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी तथा जननायक जनता पार्टी का तनावपूर्ण सत्तारूढ़ गठबंधन यहाँ पे आप देख सकते हैं टूट गया है, ठीक है। तो बीजेपी और जेजेपी का यहाँ पे जो कोलिशन हो रखा था वो अब अलग हो गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नए मुख्यमंत्री के रूप में नायब सिंह सैनी आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे मुख्यमंत्री जो है वो एक तरह से पांच विधायकों को मंत्रिमंडल में इन्होंने शामिल किया है। एक निर्दलीय समेत पांच विधायकों को यहाँ पे मंत्रिमंडल में इन्होंने शामिल किया है। जो यहाँ के राज्यपाल हैं बंडारू दायित्व दत्तात्रेय, बंडारू दत्तात्रेय, इनके द्वारा यहाँ पे जो है शपथ दिलाई गई है इनको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सभी को पद एवं गोपनीयता की शपथ राज्यपाल के द्वारा जो कि बंडारू दत्तात्रेय हैं उनके द्वारा दिलाई गई है। विधायकों में कवर अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं विधायकों की अगर मैं बात करूं तो कौन-कौन है, कंवर पाल हो गए, मूलचंद हो गए, बनवारी लाल हो गए, जयप्रकाश दलाल हो गए, ये सभी बीजेपी से बिलोंग करते हैं। और एक रंजीत सिंह आप देख सकते हैं ये इंडिपेंडेंट है, ये एमएलए जो है ये विधायक है जो इसमें शामिल है, ठीक है। तो पांच विधायक यहाँ पे बोला गया, देख सकते हैं जो जिन्होंने यहाँ पे अभी एक पांच एमएलए के साथ साथ एक इंडिपेंडेंट भी है इसमें जो कैबिनेट में यहाँ पे इंक्लूड हुए हैं। और यही पांच यहाँ पे आप देख सकते हैं, कंवर पाल हो गए, मूलचंद हो गए, बनवारी लाल हो गया, जयप्रकाश दलाल हो गया और रंजीत सिंह हो गए, देख सकते हैं। तो ये सारे जो है यहाँ पे इसमें शामिल है। कोलिशन गवर्नमेंट क्या होता है? कोलिशन बेसिकली गठबंधन सरकार होती है। स्टैटिक पोर्शन भी मैं, मैं आपको कवर करता हूँ चल रहा तो अच्छे से समझते हुए चलिएगा।
कोलिशन गवर्नमेंट की अगर मैं बात करूँ तो ये वर्ड जो है ये कहाँ से लिया गया? ये एक लैटिन वर्ड है जो कोलिशियो है, वहाँ से इसको ये लिया गया है, लिया गया है कोलिशियो से, जिसका अर्थ क्या होता है? एक साथ बढ़ना, है ना, एक साथ बढ़ना, टू ग्रो टुगेदर इसका मतलब होता है। गठबंधन सरकार का वर्ड जो है, कोलिशन जो है वो यहीं से लैटिन वर्ड से ये बेसिकली लिया गया है। टेक्निकली अगर मैं बात करूं तो गठ-, गठबंधन का अर्थ भागों को एक शरीर या संपन्न में एकजुट करने का कार्य है। देख सकते हैं एक तरह से यूनाइट करना है एक बॉडी के सभी हिस्सों को, ये इसका मतलब होता है। और कोलिशन का मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं, अगर राजनीतिक तरीके से हम, अगर हम लोग जानें, राजनीतिक दृष्टि से बात करें तो विभिन्न राजनीतिक दलों का एक साथ होना यानी गठबंधन बनाना, एक कोलिशन बनाना, ये बेसिकली कहलाता है। ठीक है, तो गठबंधन की यूजुअली अगर मैं बात करूँ तो मॉडर्न पार्लियामेंट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पे कोई भी सिंगल पार्टी यहाँ पे मेजोरिटी में ना हो, तब जाकर के ये गठबंधन बनता है। आधुनिक संसदों में तब होता है जब कोई भी राजनीतिक दल बहुमत हासिल नहीं कर पाता है, तब जाकर के बहुमत हासिल करने को लेकर के गठबंधन यहाँ पे किया जाता है। दो या दो से ज़्यादा पार्टी मिलकर के ये गठबंधन बनाते हैं और फिर सरकार को चलाते हैं। तो दो या दो से अधिक पार्टियां यहाँ पे जिनके पास बहुमत नहीं होती है वो बेसिकली मेजोरिटी हासिल करने के लिए यहाँ पे गठबंधन बनाते हैं और समान कार्यक्रम पर सहमत होने में सक्षम हो सकते हैं, जिसमें उनकी व्यक्तिगत नीतियों के साथ बहुत अधिक कठोर समझौते की आवश्यकता नहीं होती। वे सरकार बनाने के लिए आगे बढ़ सकते हैं। देख सकते हैं इंडिविजुअल पॉलिसीज यहाँ पे उनके द्वारा कॉम्प्रोमाइज़ की जाती है और एक तरह से वे आगे बढ़ते हैं गवर्नमेंट को चलाने को लेकर के, ये ध्यान रख सकते हैं। तो ये पूरा गठबंधन सरकार को लेकर के क्या है बेसिकली कोलिशन गवर्नमेंट। तो स्टैटिक पोर्शन भी मैं आपको यहाँ पे कवर कराता हुआ चल रहा हूँ, तो अच्छे से इसको समझते हुए चलिएगा, इंपॉर्टेंट पार्ट है, ध्यान रख सकते हैं। इसके साथ साथ अगर अगर दूसरे news की तरफ बढ़े, ये तो आपका पहला news था, आई होप ये आपको पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। बेसिकली हाईलाइटेड पोर्शन क्या है कि हरियाणा के नए मुख्यमंत्री आप यहाँ पे देख सकते हैं नायब सिंह सैनी हैं, वो यहाँ के नए मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने यहाँ पे शपथ लिया है, वही यहाँ का हाईलाइटेड ये आपका news था। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, दूसरा news जो है बेसिकली झारखंड राज्य से संबंधित है। यहाँ पे हायर एजुकेशन से रिलेटेड यहाँ पे स्कीम जो है वो यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है। यहाँ पे झारखंड के जो नए मुख्यमंत्री हैं, कौन है नए मुख्यमंत्री, चलिए मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। कितनी बार मैंने आप लोगों को बता दिया अभी, क्योंकि अ, अ, अगर मैं बात करूँ कि जो हेमंत सोरेन थे, जो पूर्व मुख्यमंत्री थे, वो आज के डेट में उनके ऊपर बेसिकली इलीगल लैंड माफिया को लेकर के उनके ऊपर बेसिकली केस चल रहा है, जिसकी वजह से वो आज के डेट में मुख्यमंत्री नहीं है। उनके जगह पे आज के डेट में नए मुख्यमंत्री के रूप में कौन शपथ लिए हैं बताइए मुझे, आज के डेट में कौन झारखंड के मुख्यमंत्री है? चंपई सोरेन। याद रखिएगा, कितनी बार बता रखा है चंपई सोरेन। तो उनके द्वारा बहुत सारे स्कीम यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं हायर एजुकेशन को लेकर के। अभी फिलहाल ये स्कीम यहाँ पे लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो फिलहाल अभी ये जो इनाग्रेशन हुआ है ये बेसिकली रांची में हुआ है। कहाँ पे हुआ है? तो ये ताना भगत स्टेडियम जो है रांची में, वहीं पे ये सेरेमनी हुआ है, जहाँ पे मुख्यमंत्री जी के द्वारा दो योजनाएँ यहाँ पे इनके द्वारा यहाँ पे पेश की गई है उच्च शिक्षा तक उच्च शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे दो स्कीम जो है वो कौन सा है, गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड देख सकते हैं, एक पहला आपको देखने को मिलेगा, और दूसरी अगर मैं बात करूँ तो मानकी मुंडा छात्रवृत्ति आप देख सकते हैं। ये दो स्कीम को यहाँ पे पेश किया गया देख सकते हैं। पॉइंट्स की, की पॉइंट्स की अगर मैं बात करूँ तो इस Guruji student credit card scheme की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे छात्र जो है चार परसेंट की वार्षिक ब्याज दर के साथ पंद्रह लाख रुपए तक का संपार्श्विक मुक्त शिक्षा ऋण यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो एनुअल रेट इंटरेस्ट रेट चार परसेंट के हिसाब से पंद्रह लाख रुपए तक का एजुकेशन लोन यहाँ पे इनको मिल सकता है, देख सकते हैं। और रिपेमेंट अगर करना हो तो ये इसकी बेसिकली एक साल के बाद यहाँ पे कोर्स के कंप्लीशन होने के एक साल के बाद ये आपका ये लोन को रिपे कब कर सकते हैं, जब गवर्नमेंट एक तरह से गारंटर के रूप में आपसे साइन करवाएगा, सरकार गारंटर के रूप में ये बेसिकली कार्य करती है, देख सकते हैं। तो जब आपका कोर्स, जिस कोर्स के लिए आप ये लोन ले रहे हैं वो कोर्स कंप्लीट होने के एक साल के बाद से आपको ये ऋण जो है वो चुकाना शुरुआत होगी, ये एक वर्ष के बाद से ये शुरू होगा ऋण चुकाना, पुनर्भुगतान की मैं बात कर रहा हूँ। तो सरकार जो है इसके रूप में कार्य करेगी, ये ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके अंतर्गत गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के तहत ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। दूसरा है मानकी मुंडा स्कॉलरशिप स्कीम, ठीक है, दूसरा भी तो स्कीम है। तो मानकी मुंडा छात्रवृत्ति योजना जो है इसके तहत छात्रों को डिप्लोमा पाठ्यक्रमों के लिए पंद्रह हजार रुपये प्रति वर्ष, ठीक है, और इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम के लिए तीस हज़ार रुपये प्रतिवर्ष यहाँ मिलेंगे। देखिए अगर कोई छात्र जो है इंजीनियरिंग करना चाहते हैं तो उनको तीस हज़ार रुपये प्रतिवर्ष यहाँ पे मिलेंगे, और जो डिप्लोमा करना चाहते हैं उनको पंद्रह हज़ार रुपये प्रतिवर्ष यहाँ पे दिए जाएंगे। ये मानकी मुंडा छात्रवृत्ति योजना के तहत। मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना का भी यहाँ पे उल्लेख किया गया है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना का भी यहाँ पे मेंशन किया गया है, और ये एक तरह से ढाई हज़ार रुपये यहाँ पे स्टूडेंट को दिया जाता है मंथली स्टाइपेंड के रूप से इस योजना के तहत, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है, कोचिंग के दौरान रहने वाले खर्चों को यहाँ पे क्या करना है, कम करना है, या सुनिश्चित करना है कि वित्तीय बाधाएं शैक्षिक गतिविधियों में बाधा ना डालें। तो उसको लेकर के यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट जो है वो किसी भी तरह का कोचिंग के समय में एक रुकावट ना पैदा हो किसी के भी जीवन में, तो उसको लेकर के एक सहायता यहाँ पे प्रदान किया जा रहा है। मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना के तहत ढाई हज़ार रुपये यहाँ पे स्टूडेंट को दिए जाएंगे मंथली स्टाइपेंड के रूप में, ये ध्यान रख सकते हैं इस योजना के तहत। यहाँ पे एक तरह से मुख्यमंत्री ने रांची में क्षेत्रीय विज्ञान केंद्र में एक नवनिर्मित थ्री डी थिएटर का भी यहाँ पे इनके द्वारा उद्घाटन किया गया है, ताकि एक तरह से एजुकेशन और इनोवेशन को राज्य में क्या किया जा सके, प्रमोट किया जा सके। तो देख सकते हैं ये सारे इनिशिएटिव जो है झारखंड के जो मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा यहाँ पे किया जा रहा है हायर एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए कितने सारे स्कीम्स यहाँ पे लॉन्च किए गए, देख सकते हैं। Guruji student credit card scholarship scheme यहाँ पे दिया जा रहा है, फिर मांकी मुंडा स्कॉलरशिप स्कीम यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ एक और यहाँ पे चल रहा है मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना। तो ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम्स है जो कि हर एक स्टूडेंट के लिए लाभदायी है, तो उसको लेकर के यहाँ पे राज्य सरकार के द्वारा काम किया जा रहा है। तो I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। झारखंड राज्य से संबंधित है, जो झारखंड के पेपर देने वाले उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे से ये सारे योजनाएं जो है वो समझते हुए चलिएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो योजना की बात कही जा रही है मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना, इसमें कौन-कौन से बेसिकली कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो है वो इसमें कवर होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस योजना में बेसिकली उन स्टूडेंट को यहाँ पर ये, अ, प्रदान किया जाएगा। इस योजना के तहत वो स्टूडेंट इसके अंतर्गत आएंगे जो बेसिकली नेशनल लेवल पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे जेईई हो गया, नीट हो गया, क्लैट हो गया, एनएचएम सीईटी हो गया, निफ्ट सीईटी हो गया। ये तैयारी करने वाले छात्रों को यहाँ पे मुफ्त कोचिंग यहाँ पे प्रदान किया जाएगा। छात्रों को अगर मैं बात करूँ तो उनके द्वारा मंथली यहाँ पे असिस्टेंस अमाउंट भी यहाँ पे दिया जाएगा, सपोर्ट किया जाएगा ढाई हज़ार रुपये का, ये पूरे कोर्स पीरियड तक, जब तक ये कोर्स चलेगा तब तक ये उनको ढाई हज़ार रुपये यहाँ पे लाभ मिलेगा, ये ध्यान रख सकते हैं। और ये किन स्टूडेंट को मिलेगा? उन स्टूडेंट को मिलेगा जिनका जो छात्रों का चयन दसवीं कक्षा के अंकों के आधार पर यहाँ पे होगा। तो ये उनको योजना को, ये उन छात्रों को ये योजना का लाभ मिलेगा जो दसवीं कक्षा में अच्छा परफॉर्म किए हैं, उन्हीं के आधार पर ये डिसाइड किया जाएगा कि इस योजना के तहत किन किन छात्र जो है वो एलिजिबल होंगे। और कोचिंग संस्थानों में प्रवेश पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा। तो देख सकते हैं first come first serve basis के अकॉर्डिंग यहाँ पे, अ, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इनका एडमिशन होगा, उन्हीं के अकॉर्डिंग स्टूडेंट को यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा। तो मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना I hope आपको क्लियर हो गया होगा, अच्छे से समझिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। झारखंड के पेपर खास करके जो देने जा रहे हैं उनके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला news जो है वो मध्य प्रदेश से रिलेटेड है। मध्य प्रदेश के द्वारा एयरक्राफ्ट सर्विसेज यहाँ पे लॉन्च की जा रही है। देख सकते हैं मध्य प्रदेश ये बेसिकली क्यों कर रहा है, ताकि एक तरह से यहाँ पर जो पर्यटन है उसको यहाँ पे बढ़ावा दिया जा सके। तो air, uh, uh, air services, aircraft services यहाँ पे दिया जा रहा है टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए। टू ट्विन इंजन एयरक्राफ्ट यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। देख सकते हैं दो जोड़वा इंजन वाले विमान प्रस्तुत करके हवाई सेवा यहाँ पे शुरू किया जाएगा, उसी को लेकर के यहाँ पे बात कही जा रही है। इंपॉर्टेंट पॉइंट इस स्कीम की अगर मैं बात करूँ तो ये बेसिकली इस, इस ये जो टू एयर सर्विसेज है टूरिज्म को लेकर के, इसका जो नाम दिया जाएगा वो क्या नाम, किस नाम से जाना जाएगा, तो पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा। आप देख सकते हैं पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा और धार्मिक पर्यटन हेली सेवा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इन दो परियोजनाओं से ये दो हवाई सेवाओं के नाम से ये बेसिकली जाना जाएगा और इन सेवाओं के तहत दो आठ सीटों वाले दो इंजन वाले विमान भी यहाँ पे प्रस्तुत किए जाएंगे। देख सकते हैं this services के अंदर दो आठ सीटर भी जो विमान है, इंजन है, वो यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए जाएंगे। इसके साथ साथ ऑपरेटर के द्वारा यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा मेन रूट, कौन कौन से रूट में ये बेसिकली, ये सर्विसेज अवेलेबल होगी। तो इंदौर आप देख सकते हैं, भोपाल देख सकते हैं, जबलपुर, ग्वालियर और खजुराहो जैसे मुख्य हवाई अड्डों के मार्ग से इसका यहाँ पे चयन किया जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव यहाँ पे किया जा रहा है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। ये एक तरह से टूरिज्म को प्रमोट करने को लेकर के राज्य स्तर पर टू ट्विन इंजन एयरक्राफ्ट को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड ये आपका news है, ध्यान से समझिएगा। मध्य प्रदेश में ये बेसिकली शुरू किया जा रहा है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, अगले news की तरफ बात करें तो अगला news भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी मध्य प्रदेश से रिलेटेड news है। ये बहुत बार news में बना हुआ रहता है, केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट की अगर मैं बात करूँ तो, तो ये हमेशा आप देख सकते हैं, अभी इसको यहाँ पे अप्रूवल यहाँ मिल गया है, स्वीकृति यहाँ पे दे दी गई है केन बेतवा लिंक परियोजना की। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें पवित्र शहर के विकास के लिए चित्रकूट विकास की स्थापना को स्वीकृति यहाँ पे दे दी गई है। चौबीस हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए की केन बेतवा लिंक परियोजना को यहाँ पे स्वीकृति दी गई है। देख सकते हैं चौबीस हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए का केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट यहाँ पे अप्रूव किया गया चित्रकूट डेवलपमेंट को लेकर के। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर मैं की पॉइंट्स की बात करूँ, जिस तरह से आप देख सकते हैं आज के डेट में राम मंदिर निर्माण के बाद चित्रकूट में भी श्रद्धालुओं का सैलाब जो है वो उमड़ पड़ा है। जिस तरह से अयोध्या में सैलाब आपने देखा है, किस तरह से श्रद्धालुओं का सैलाब वहाँ पे जब प्राण प्रतिष्ठा हुआ था तो उसके बाद से किस तरह से सैलाब यहाँ पे उमड़ पड़ा है लोगों का, भक्तों का राम दर्शन करने को लेकर के, राम भगवान के दर्शन करने को लेकर के। तो उसी तरह से भगवान राम ने वनवास वनवास के लिए ग्यारह वर्ष यहाँ पे चित्रकूट में भी बिताए थे। तो उसी तरह से चित्रकूट को ले चित्रकूट को भी लेकर के श्रद्धालु जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ के विजिट करने को लेकर के श्रद्धालु के अंदर भी बहुत बड़ा सैलाब यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इच्छा है तो प्रदेश कैबिनेट ने चित्रकूट विकास प्राधिकरण के लिए 20 करोड़ रुपए यहाँ पे अप्रूवल दिया है, स्वीकृति यहाँ पे दी गई है स्टेट कैबिनेट के द्वारा। और ये एक तरह से केन बेतवा प्रोजेक्ट जो है ये लाभ किन तीन राज्यों को होगा, इससे लाभ ये जो परियोजना को स्वीकृति दी गई है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, तो इससे उत्तर प्रदेश के साथ साथ मध्य प्रदेश के साथ साथ राजस्थान को भी इससे लाभ होगा। ठीक है, तो ये परियोजनाएं जो है वो किन किन एरियो से कनेक्ट होगी, तो देख सकते हैं यहाँ पे छः लाख संतावन हज़ार तीन सौ चौंसठ हेक्टेयर का जो सूखा जमीन आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें छतरपुर हो गया, टीकमगढ़ हो गया, निवाड़ी हो गया, पन्ना हो गया, दमोह, सागर, दतिया, विदिशा, शिवपुरी, रायसेन के सूखा प्रभाव प्रभावित क्षेत्रों की अतिरिक्त भूमि यहाँ पे पूरी तरह से दायरे में लाई जाएगी और इसी को यहाँ पे डेवलप किया जाएगा। चवालीस लाख की आबादी तक पेयजल सुविधा भी यहाँ पे इसके तहत पहुंचाई जाएगी। देख सकते हैं ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी भी यहाँ पे इन पॉपुलेशन को यहाँ पे चवालीस लाख लोग जो है वो जो इन जगहों पर से संबंधित है, कनेक्टेड है, वहाँ तक भी ये ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी जो है वो पहुँचाई जाएगी इस परियोजना के तहत, ये ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, तो इसके साथ साथ कैबिनेट के द्वारा यहाँ पे मुख्यमंत्री जी ने और यहाँ पे एक सोलर पंप योजना का भी विस्तार की स्वीकृति यहाँ पे दी गई है। आप देख सकते हैं जिसके अंतर्गत यहाँ पे अब क्या इंप्लीमेंट किया जाएगा, तो प्रधानमंत्री कृषक मित्र सूर्य योजना आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रधान कृषक मित्र सूर्य योजना यहाँ पे लागू किया जाएगा। यह योजना केंद्र सरकार की कुसुम बी योजना देख सकते हैं, तो केंद्र सरकार का जो कुसुम बी स्कीम है उसके गाइडलाइन के अंतर्गत ये बेसिकली जारी किया जाएगा। दिशा निर्देशों के अनुसार मध्य प्रदेश विद्युत विकास निगम द्वारा क्रियान्वित किया जाएगा, ये आप देख सकते हैं, ये ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। तो उसी को लेकर के यहाँ पे बात की जा रही है, यहाँ पे प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान योजना की बात यहाँ पे कही जा रही है, पीएम कुसुम योजना जो है वो, तो इसमें बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं इस ये पूरा इस योजना का पूरा नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं, प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महाअभियान योजना। इसको बेसिकली मार्च 2019 में यहाँ पे किसके अंतर्गत ये मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, तो ministry of new and renewable energy M N R E के अंतर्गत ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा इसको यहाँ पे लॉन्च किया गया था। किसानों को खेती के लिए सौर सिंचाई पंप स्थापित करने हेतु सब्सिडी देने के लिए इसको यहाँ पे लॉन्च किया गया था। प्रत्येक किसान को ट्यूबवेल और पंप सेट स्थापित करने के लिए 60% यहाँ पे सब्सिडी भी दी जाएगी। देख सकते हैं जितने भी किसान हैं उन सबको सभी को 60% सब्सिडी दी जाएगी ट्यूबवेल्स को स्थापित करने को लेकर के, पंप को स्थापित करने को लेकर के। इसके साथ साथ 30% का भी टोटल जो कॉस्ट आएगा उसको लेकर के लोन भी यहाँ पे सरकार की तरफ से दिया जाएगा। सरकार के रूप से ऋण के रूप में भी यहाँ पे 30% जो है कुल लागत का यहाँ पे किसानों को दिया जाएगा। देख सकते हैं इस योजना के तहत तो कितना इंपॉर्टेंट ये कुसुम योजना आप यहाँ पे देख सकते हैं, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा ये योजना यहाँ पे अभी फिलहाल लागू है। तो यहाँ पे प्राथमिक उद्देश्य क्या है इस योजना का कि किसानों को अत्याधुनिक तकनीक उपलब्ध बेसिकली हमें कराना है और कृषि क्षेत्र को डीजल रहित सिंचाई के स्रोत को उपलब्ध कराना है। देख सकते हैं तो एक तरह से डीजल डी डीजलाइज्ड इरिगेशन यहाँ पे जो सोर्सेस है वो यहाँ पे प्रोवाइड करना है एग्रीकल्चर सेक्टर्स में, उसी को लेकर के यहाँ पे ये ऑब्जेक्टिव है इस योजना का, पीएम कुसुम स्कीम का। तो ये ध्यान रख सकते हैं, उसी को लेकर के मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा ये यहाँ पे काम किया जा रहा है और उसी को लेकर के केन बेतवा जो प्रो, प्रो, प्रोजेक्ट है, परियोजना है, उसको यहाँ पे अप्रूव किया गया है, ठीक है। इसके साथ साथ मध्य प्रदेश आप यहाँ पे देख सकते हैं जो केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट का जो मेन ऑब्जेक्टिव है, मेन उद्देश्य क्या है कि जो सोलर पंप है वो किसानों को यहाँ पे असिस्ट किया जाएगा, हमारे किसानों को इसके बारे में और अधिक प्रभावी और पर्यावरण अनुकूल सिंचाई में सहायता यहाँ पे किया जाएगा सोलर पंप हमारे इसके थ्रू, और ये सुरक्षित ऊर्जा उत्पन्न करने में भी सक्षम रहेगा। देख सकते हैं generating safer energy, solar pump की यहाँ पे बात की जा रही है, यानी डीजल रहित जो इरिगेशन है उसको यहाँ पे मुक्त करना है, उसी को लेकर के यहाँ पे ये स्कीम जो है ये आपका इसका लक्ष्य है, ये यहाँ देख रख सक, देख सकते हैं। तो जिससे जो भी ऊर्जा आपका जनरेट होगा वो एक तरह से आपका इको फ्रेंडली होगा, क्योंकि सोलर एनर्जी से ये बेसिकली वर्क होगा। और इसके अलावा पंप को यहाँ पे एनर्जी पावर ग्रिड के तहत भी कॉम्प्रोमाइज़ किया गया ताकि जनरेट कर सके ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी डीजल पंप से, ठीक है। फार्मर्स के द्वारा यहाँ पे एक्स्ट्रा पावर को भी यहाँ पे सेल किया जाएगा गवर्नमेंट को डायरेक्टली, ताकि उनको इनकम यहाँ से बढ़ सके, इनकम वो कमा सके किसान जो है। तो किसान अपनी आय को बढ़ाने के लिए अतिरिक्त विद्युत सीधे हमारी सरकार को यहाँ पे बेच जो है बेच सकेगा, देख सकते हैं। तो इससे किसान की भी जो आय है उसमें वृद्धि होगी, किसान का एक एडिशनल इनकम यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके थ्रू यहाँ पे होगा। तो ये पूरा आपका news था इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड, देख सकते हैं। इस प्रोजेक्ट में हम लोगों ने बेसिकली जो कंस्ट्रक्शंस है यहाँ पे आप देख सकते हैं, अयोध्या के बाद चित्रकूट को यहाँ पे डेवलप करने को लेकर के यहाँ पे बताया जा रहा है। केन बेतवा प्रोजेक्ट से जो है तीन राज्यों को यहाँ पे फ़ायदा मिलेगा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान। यहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी भी यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी इस योजना के तहत। इसके साथ साथ यहाँ पर प्रधानमंत्री कृषक मित्र सूर्य योजना भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसके तहत यहाँ पे इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। सोलर पंप स्कीम को ही यहाँ पे ये नाम दिया गया है। कुसुम भी स्कीम भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके तहत भी यहाँ पे आ, किसानों को काफ़ी ज़्यादा मदद हो पाएगा। जो पीएम कुसुम की बात यहाँ पे कही जा रही है वो बेसिकली लॉन्च 2019 में किया गया था मार्च को, जो बेसिकली पूरी तरह से नवीकरणीय ऊर्जा से संबंधित है और इसको उसी से लॉन्च किया गया था, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से किसानों के आय में वृद्धि करने को लेकर के ये सारे स्टेप्स यहाँ पे मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किया जा रहा है। और एक तरह से इको फ्रेंडली इरिगेशन करने की बात यहाँ पे कही जा रही है। डीजल रहित जो सिंचाई है वो करने की यहाँ पे लक्ष्य यहाँ पे रखा गया है, मुख्य उद्देश्य ये बेसिकली वही है, ठीक है। तो ये पूरी तरह से उसी से रिलेटेड पूरा आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपका आ, news है। कुसुम की अगर मैं बात करूँ तो तीन कंपोनेंट पे ये बेसिकली निर्भर करता है। एक है कंपोनेंट है जहाँ पे 10 जीबी ग्रिड को यहाँ पे इंस्टॉल किया गया है, जो बेसिकली पावर को क्या करता है, विकेंद्रीकरण करता है, और विकेंद्रीकरण सौर यंत्र और अन्य नवीकरणीय ऊर्जा आधारित विद्युत संयंत्र को ये क्या करेगा, स्थापित करेगा। और प्रत्येक संयंत्र में कितना आप देख सकते हैं, इस प्लांट की जो साइज होगी वो 500 किलोवाट से लेकर के 2 एमबी तक आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये आपके प्रत्येक संयंत्र का आकार यहाँ पे आप देख सकते हैं। दूसरा अगर कंपोनेंट की बात करूँ तो 7.5 एच पावर या हॉर्स पावर का सोलर पंप जो है वो यहाँ पे इंस्टॉल किया जाएगा, जिसकी कैपेसिटी आप देख सकते हैं सत्रह और दशमलव पाँच जीरो लाख का आप यहाँ पे देखेंगे, उसका यहाँ पे इसका लागत होगा, लाख मूल्य का यहाँ पे जो है इसकी क्षमता जो होगी सात दशमलव पाँच हॉर्स पावर की होगी, देख सकते हैं इसको स्थापित किया जाएगा। तीसरा कंपोनेंट की बात करूँ तो सात दशमलव पाँच हॉर्स पावर की कैपेसिटी जो इच की यहाँ पे एग्रीकल्चर पंप है वो यहाँ पे कनेक्ट किया जाएगा। एक तरह से दस लाख ग्रिड से जुड़े कृषि पंपों को वित्तीय सहायता भी यहाँ पे प्रदान किया जाएगा। तो देख सकते हैं ये सारे तीन कंपोनेंट है जो कि कुसुम योजना से संबंधित है, जिसकी अलग-अलग विशेषताएं हैं जो एक तरह से किसानों को काफ़ी ज़्यादा लाभ पहुँचाने का काम करेगा, ठीक है। तो ये पूरा उसी से रिलेटेड है। केन बेतवा लिंक परियोजना को यहाँ पे स्वीकृति दी गई है और इससे किसानों को किस तरह से फ़ायदा मिलेगा वो सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे इस news में कवर किया है।
ठीक है, अगला news यहाँ पे आप देख सकते हैं राजस्थान सरकार के द्वारा है। I hope ये सारे news जो है वो अच्छे से आप इसको कवर करते हुए चलिए, नोट्स बनाते हुए चलिए, और एक तरह से आपके प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। तो ये सारे मटेरियल जो है जो आपको दिए जा रहे हैं इसको वेस्ट मत जाने दीजिएगा, रिवीजन करते हुए चलिएगा ताकि टाइमली आपको सारी चीज़ों को लेकर के एक तरह से नॉलेज रहे और आप उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट कर सके। बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हर news से रिलेटेड, और ख़ास करके आंकड़े आपको बहुत अच्छे से पता होने चाहिए। तो एक तरह से राजस्थान सरकार के द्वारा डिसाइड किया गया है कि फ्री सीड को यहाँ पे क्या करना है, वितरित करना है, वितरित करना है ताकि एक तरह से जो मिलेट्स है उसको यहाँ पे उसको बढ़ावा दिया जा सके। तो राजस्थान सरकार ने कदनन उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए राज्य के किसानों को मिलेट्स और मोटे अनाज के मुफ्त बीज वितरित करने का यहाँ पे निर्णय लिया गया है। किसके द्वारा? तो यहाँ पे राजस्थान सरकार के द्वारा देख सकते हैं मिलेट को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पे मुफ्त बीज यहाँ पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो 12 लाख किसानों को ये मक्का के बीज जो है, 8 लाख किसानों को बाजरा के बीज यहाँ पे आप देख सकते हैं, 7 लाख किसानों को सरसों के बीज, 4 लाख किसानों को मूंग के बीज और 1 लाख किसानों को ज्वार तथा मोठ के बीज की मुफ्त मिनी किट यहाँ पे प्रदान की जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं आंकड़े राज्य सरकार के द्वारा ये सारे मिनी किट जो है इतने लाख किसानों को यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे। राजस्थान यहाँ पे आप 26% टोटल शेयर लेगा, जितना भी मिलेट का प्रोडक्शन होगा देश भर में उसका 26% शेयर जो है वो किसके पास जाएगा, राजस्थान सरकार के पास जाएगा। और बाजरा ज्वार राज्य में उत्पादित मुख्य जो मिलेट फसलें हैं उसका देश का 41% बाजरा उत्पादन राजस्थान में होता है, देख सकते हैं। तो राजस्थान में आप देख सकते हैं 41% बाजरा प्रोडक्शन आपको पूरे देश का देखने को मिलेगा राजस्थान में, जिसमें पिल मिलेट, सोरगम हो गए, ये मेन मिलेट क्रॉप्स हैं जो कि राज्य में होते हैं, उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड है यहाँ पे राज्य सरकार के द्वारा राजस्थान मिलेट प्रमोशन स्कीम भी यहाँ पे स्टार्ट किया गया 2022-23 में बेसिकली, ताकि एक तरह से स्वैच्छिक संगठनों द्वारा 100 प्राथमिक प्रसंस्करण इकाइयों को यहाँ पे स्थापित कर सके और 40 लाख रुपए तक का यहाँ पे प्रावधान यहाँ पे दिया जा सके, ठीक है। पीएम किसान सम्मान निधि 6000 रुपये से बढ़ा करके 8000 रुपये सालाना यहाँ पे कर दी गई है। ये पीएम किसान सम्मान निधि याद रखिएगा पर फार्मर को ये दिया जा रहा है, पर हर साल हर किसान को यहाँ पे दिया जा रहा है। जबकि एमएसपी की अगर मैं बात करूँ तो वीट की अगर मैं बात करूँ, एमएसपी की जो वीट है, वीट ये गेहूं के जो प्राइस है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसको भी यहाँ पर इंक्रीज कर दिया गया है 2400 पर क्विंटल लेकर के आप देख सकते हैं। एडिशनल बोनस यहाँ पे पर क्विंटल एक सौ पच्चीस रुपये का भी यहाँ पे सरकार के द्वारा दिया जा रहा है। तो एक सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल का अतिरिक्त बोनस दे करके न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है एमएसपी चौबीस सौ रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। देख सकते हैं राज्य सरकार के द्वारा ये सारे स्टेप्स यहाँ पे लिए जा रहे हैं गेहूं को लेकर, गेहूं के एमएसपी को लेकर के यहाँ पे आप देख सकते हैं। और किसान सम्मान निधि के तहत, किसान सम्मान निधि, निधि के तहत, पीएम किसान सम्मान निधि के तहत जो छह हज़ार रुपये सालाना प्रति किसान दिए जाते थे, अब उसको बढ़ा करके आठ हज़ार रुपये कर दिया गया है। देख सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे स्टेप्स लिए गए हैं जो कि राज्य सरकार के द्वारा किए गए, देख सकते हैं।
इसके साथ साथ राजस्थान मिलेट्स प्रमोशन मिशन यहाँ पे अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था। राजस्थान मिलेट प्रो, प्रो, प्रोत्साहन मिशन जो कि यहाँ शुरू किया गया था 2022 में, तो ये राजस्थान सरकार के द्वारा इसकी घोषणा यहाँ पे की गई थी। इसमें क्या बोला गया, इसमें मिशन के तहत जोधपुर कृषि विश्वविद्यालय के तहत मिलेट्स सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना के लिए प्रावधान यहाँ पे किए गए। उन्नत किसानों के मुफ्त बीज, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और बायो इलेक्ट बायोइक्टिकाइड किट का रियायती दर पर वितरण यहाँ पे किया गया। मिलेट्स की प्रथम 100 प्रसंस्करण इकाई की स्थापना यहाँ पे अनुदान और बाजरा तथा अन्य मिलेट्स के संसाधनों के लिए प्रोत्साहन तथा छोटे व सीमांत किसानों को नवीनतम तकनीकी जानकारी यहाँ पे प्रदान की जा सके। देख सकते हैं तो हंड्रेड प्रोसेसिंग यूनिट्स यहाँ पे मिलेट्स का यहाँ पे स्टैब्लिश करने की बात यहाँ पे कही जा रही है। बाजरा को मॉडिफाई करने को लेकर के प्रमोशंस करने की बात यहाँ पे कही जा रही है। और जो जो लेटेस्ट टेक्निकल इन्फॉर्मेशन है वो छोटे और जो मध्य स्तर के जो किसान हैं, सीमांत किसानों को यहाँ पे जानकारी प्रदान करने की बात यहाँ पे इस मिशन के तहत कही जा रही है। राजस्थान मिलेट संवर्धन मिशन की बात यहाँ पे कही जा रही है। ज्ञातव्य की अगर मैं बात करूँ तो रागी, कांगरी, सावन, चीना, कोडो, कुटकी, ये सारे जो फसल हैं ये सारे आपके मिलेट्स के अंतर्गत ही आते हैं और इसकी पोषण गुणवत्ता के संबंध में जन जागरूकता जागरूकता कार्यक्रम को भी यहाँ पे प्रस्तावित किया गया है। तो देख सकते हैं न्यूट्रिशनल क्वालिटी भी यहाँ पे अवेयरनेस प्रोग्राम के तहत यहाँ पे इसको प्रपोज किया गया है, उसी को लेकर के बेसिकली ये आपका मिशन में बात बताई गई। तो स्टैटिक पोर्शन भी आपको देख रहे हैं, आप सभी जितने भी मिशंस के बारे में डिस्कशन हो रहा है उन सारे मिशंस के बारे में भी, उन सारे स्कीम्स के बारे में भी मैं आपको अलग से स्लाइड्स में ऐड करके दे रहा हूँ, ताकि एक तरह से आपको उस स्कीम्स, उस मिशन के बारे में भी पता होना चाहिए कि उसको लॉन्च कब किया गया, किसके द्वारा किया गया, उसका एम क्या है, उसका उद्देश्य क्या है, क्या क्या चीज़ें गारंट की जाती है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ये ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। तो ये उसी से रिलेटेड आपका ये पूरा news था, ठीक है। इसके साथ साथ एक और है पीएम किसान सम्मान निधि के बारे में भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि ये बेसिकली 24 फरवरी 2019 को इसको लॉन्च किया गया था। ये केंद्र योजना है, ध्यान रख सकते हैं, केंद्रीय क्षेत्र की योजना है जिसमें 100% वित्त पोषण यहाँ पे भारत सरकार के द्वारा यहाँ पे किया जाता है। ये इसको इम्प्लीमेंट यहाँ पे किया गया था ministry of agriculture and farmers welfare के द्वारा, देख सकते हैं। तो कार्यान्वित इसको किया गया किसके द्वारा, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा। इस योजना के तहत यहाँ पे सेंटर को यहाँ पे छः हज़ार रुपये सालाना यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। सेंटर जो है प्रोवाइड करती है तीन इक्वल इंस्टॉलमेंट में, किसको, किसानों को, उनके सीधे खातों में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के थ्रू उनके खातों में स्थानांतरित किए जाते हैं। उनकी भूमि जोत का आकार कुछ भी हो, चाहे उसके लैंड के साइज कुछ भी हो, उसके उससे बिना मतलब रखे हुए छः हज़ार रुपये सालाना जो है केंद्र सरकार के द्वारा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के तहत यहाँ पे सीधे किसान के बैंक अकाउंट में हस्तांतरित किए जाते हैं। तो ये उसी से रिलेटेड है। अब इसको बढ़ा करके छः हज़ार से आठ हज़ार कर दिया गया है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। पीएम किसान सम्मान निधि यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिसको चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया गया था। तो आई होप स्टैटिक पोर्शंस भी आपका क्लियर होता हुआ चल रहा है। जो भी स्कीम्स और योजना जो है हम लोग जो news में आते हैं, तो एक तरह से आपके लिए एक तरह से बहुत ही बेनिफिट्स है, एक तरह से इकोनॉमिक का पोर्शन भी आपका कवर होता हुआ चल रहा है करंट अफेयर के साथ साथ, ठीक है।
तो ये था पूरा आज का news analysis. आई होप ये news आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। बहुत कम लोग बेसिकली इस news को देख रहे हैं। मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर करें वीडियो को, ताकि करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी डाउट्स हो। देखिए सबसे बड़ा चीज़ है, बहुत से लोग State pcs लेवल पे करंट अफेयर का प्रॉपर सोर्स नहीं मिल पा रहा है, करंट अफेयर के प्रॉपर news एनालिसिस उनको नहीं मिल पा रहे हैं, कहाँ से उनके दिमाग में हमेशा चल रहा है कि कहाँ से करंट अफेयर कवर किया जा सके। तो करंट अफेयर का पूरा लेक्चर आप यहाँ पे देख सकते हैं। सुबह साहस का सीरीज चलता है, अभी INA का सीरीज चलता है। ये दो अगर आप सीरीज अच्छे से कवर कर ले तो करंट अफेयर का जो भी दिक्कत है वो सब सॉर्ट आउट हो जाएगा। बस यही सारे मटेरियल जो है अगर आप अच्छे से कवर कर लेते हैं तो ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में जो आपके नियर बाई में जो तैयारी कर रहे हैं, ताकि वो भी इससे जुड़ सके और वो भी बेसिकली इसका भाग बन सकें। पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगा। अ, रात को आपको पीडीएफ जो है वो आपको क्लास के बाद आपको शेयर किया जाता है, तो इसको अच्छे से वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, नोट्स बनाते हुए चलिएगा। किसी भी तरह का कोई भी इशू हो तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, आपके हर एक क्वेरीज को यहाँ पे सॉर्ट आउट किया जाएगा। कोशिश कीजिएगा लेकिन अपने तरफ से सारे प्रिपरेशंस करने का, हर एक टॉपिक को कवर करने का। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।